तो हमने इस वीडियो में दो एपिसोड को कवर किया है। तो पिछले एपिसोड में हमने देखा था कि यूनफेंग और उसके दोस्त वापस से यहाँ सिटी यानी कि पवेलियन में लौट आए थे, जहाँ पर आकर उन्हें पता चलता है कि वो जो मास्टर है वो वहाँ से गायब हो चुके हैं और अब उन्हें पता चलता है कि उन्हें असल में फेंग एम्प्रेस ने किडनैप किया है। अब वैसे तो वो वहाँ जाकर उन्हें छुड़ाना बहुत ही मुश्किल था, लेकिन फिर भी यून फेंग फैसला करता है कि वो वहाँ पर जाएगा, जिस चीज़ में बाकी सभी भी अब उसका साथ देने वाले थे। अब इस Part के स्टार्टिंग में हम उसी ताई वाई क्लेन में पहुँच चुके थे। यहाँ पर हम देखते हैं कि बहुत सारे मास्टर वहाँ पे खड़े हुए थे और उन्हीं सभी के बीच जिफान भी वहाँ पे खड़ा था। अब यहाँ पर हम देखते हैं कि जो मास्टर है, किंग है, उन्हें वहाँ सामने स्टोन से बाँध रखा था और उनकी वाइफ को भी वहाँ पर बाँध रखा था। ये लोग अभी उन्हें ख़त्म ही करने वाले थे। यहाँ पर बात चल रही थी कि आखिर किंग के साथ क्या किया जाए, क्योंकि सभी लोग इस पक्ष में नहीं थे कि किंग को मार देंगे, जबकि ये बात निकलती है तो वहाँ पर कुछ मास्टर कहते हैं कि ये गलत होगा, हम इन्हें मौत की सज़ा नहीं सुना सकते। लेकिन अब यहाँ पर जो सीनियर मास्टर बैठा हुआ था वो गुस्सा करते हुए कहता है कि नहीं, और अब वहाँ एक लड़के से कहता है कि किंग को मार दिया जाए। जिसके बाद अब वो लड़का अपनी तलवारें निकाल लेता है। इस तरफ हम देखते हैं कि जिफान अभी समझाने की कोशिश कर रहा था, लेकिन वो लोग नहीं मान रहे थे। उन्होंने पहले से ही ये फाइनल कर लिया था कि उन्हें यहाँ पर ही किंग को ख़त्म करना है। यहाँ जो लड़का किंग पर अटैक करने वाला था वो कह रहा था कि आपने बहुत गलत किया, आपने मेरे सभी साथियों को मार दिया है और इस चीज़ का बदला मैं लेकर रहूँगा। लेकिन किंग कहते हैं कि नहीं, शायद तुम्हें कोई गलत फहमी हो रही है, क्योंकि मैंने ऐसा तो कुछ भी नहीं किया है। मगर वो लड़का उनकी बात नहीं सुनता और तुरंत ही उन पर अटैक करने लगता है। उसके जो वेपन थे वो वहाँ सीधा किंग की तरफ आगे बढ़ रहे थे और इस वक्त उसने अपने तलवार के बहुत सारे क्लोन बनाकर यूज़ किया था। लेकिन तभी अचानक से एक एनर्जी फैलती है जो कि उन सभी क्लोन को रोक देती है और ये असल में यून फेंग का काम था। अब यून फेंग भी वहाँ पर आ चुका था। हम देखते हैं कि यहाँ पर आते ही वो सबसे पहले किंग और उनकी वाइफ को वहाँ चेन से छुड़ाता है और इसके बाद इन सभी से कहता है कि तुम सभी पर लानत है, तुम इतने सब मिलकर एक अकेले को इस तरह बांधे हुए हो और उस पर हमला कर रहे हो, जबकि तुमने सच जानने के बारे में तो एक बार भी सोचा ही नहीं। इसके बाद अब यूनफेंग हवा में आते हुए सीधा ही यहाँ अब उस लड़के के ऊपर हमला कर देता है जो लड़का इस टाइम किंग पर हमला कर रहा था। तो हम देखते हैं कि यूनफेंग ने अपनी तीन स्पिरिट ड्रैगन्स का यूज़ किया था, लेकिन उसके अटैक को रोकने के लिए वहाँ से वो सीनियर मास्टर अपनी एनर्जी का यूज़ करते हैं और उस एनर्जी ने यहाँ पर यूनफेंग के अटैक को रोक दिया था। लेकिन हम देखते हैं कि जब इस चीज़ से जो एनर्जी फैलती है वो एनर्जी भी बहुत स्ट्रॉन्ग थी। यहाँ अब उस लड़के को भी इंटरनली थोड़ा सा डैमेज पहुँचा था।
लेकिन हालाँकि उसकी जान बच गई थी। अब यहाँ पर फाइट फिर से स्टार्ट होने वाली थी, लेकिन किंग यू फेंग को मना करते हैं। वो कहते हैं कि तुम्हें नहीं फाइट करनी चाहिए, ये यहाँ पर बहुत सारे हैं और तुम अकेले हो और मेरी पावर भी अभी तक पूरे तरीके से रिकवर नहीं हुई है। लेकिन यून फेंग कहता है कि आप चिंता मत कीजिए और इसके बाद वो मिस्टर मॉन्क से भी कहता है कि तुम किंग को और उनकी वाइफ को यहाँ से लेकर जाओ, यहाँ की कंडीशन मैं संभाल लूंगा। जिसके बाद मिस्टर मॉन्क उसकी बात मान लेते हैं। हम देखते हैं कि यहाँ पर वही खड़ा हुआ एक दूसरा मास्टर इस वक्त यून फेंग पर हमला करने के लिए आ रहा था, लेकिन यून फेंग भी अपनी पावर का यूज करते हुए उस पर ही उल्टा अटैक कर देता है। यून फेंग का अटैक स्ट्रॉन्ग था, ये चीज़ एक और दूसरे मास्टर समझ चुके थे, इस वजह से वो वहाँ पर आते हैं और पहले आए उस मास्टर को बचा लेते हैं। अब यहाँ पर वो दोनों ही यून फेंग पर अटैक करने के लिए तैयार थे, लेकिन यून फेंग बिल्कुल भी डरा नहीं था। यून फेंग उन दोनों से लड़ रहा था और उन्हें रोके हुए भी था। ये चीज़ देखते हुए दूर खड़े वो मास्टर सभी शौक थे। वो कह रहे थे कि यून फेंग सच में बहुत स्ट्रांग है, हमने उसे अंडर एस्टिमेट किया। वहीं पर एक लड़की खड़ी थी, वो कहती है कि ये कितना भी ताकतवर हो लेकिन मेरे मास्टर को नहीं हरा सकता। अब हम देखते हैं कि यूनफेंग वहाँ पर उन सभी से कहता है कि मैं एक एक कर कर तुमसे नहीं लड़ सकता, अगर तुम चाहो तो एक साथ मुझ पर हमला कर सकते हो। साथ ही यूनफेंग कह रहा था कि मैं जानता हूँ कि तुम लोग यहाँ पर मुझे ही वहीं बुलाना चाहते हो क्योंकि तुम्हें ये purple sky jade brief sky चाहिए था, ये तुम्हें मिल सकता है लेकिन बस तुम्हें उसके लिए मुझे हराना होगा। अब नेक्स्ट एपिसोड यहाँ से शुरू होता है। अभी वो सभी कह रहे थे कि इस तरह का रेयर ट्रेजर तुम्हारे पास नहीं रहना चाहिए। साथ ही वहाँ पर वो दूसरा मास्टर कहता है कि तुम्हें मारकर आज तुमसे ये चीज़ हम छीन लेंगे। लेकिन अब इस चीज़ पर यूनफेंग हंसते हुए कहता है कि क्या तुम लोगों को लगता है कि ये इतना ज़्यादा आसान होगा? मगर हम देखते हैं कि वहाँ पर वो सीनियर मास्टर तुरंत ही अपनी पावर को एक्टिवेट कर लेता है और कहता है कि अब वक्त बताएगा कि क्या होना है। और दूसरी चीज़ वो इसके बाद वो सीधा ही एक किलिंग फॉर्मेशन तैयार करने लगता है। वैसे इस तरह की किलिंग फॉर्मेशन को पूरी तरीके से रेडी होने में थोड़ा टाइम लगता है, इस वजह से हम देखते हैं कि वहाँ पर दूसरे मास्टर भी इस वक्त अब उस मास्टर की मदद करने के लिए आ चुके थे। यहाँ पर वो रेड ड्रेस वाला मास्टर अपने स्पिरिट बीस्ट को और अपने वेपन को लेकर सीधा ही यूनफेंग पर हमला कर रहा था, लेकिन यूनफेंग भी अभी तभी अपनी धर्मा बॉडी को समन कर लेता है और उसके अटैक को रोक लेता है। लेकिन अब वहाँ पर जो तीसरा वाला मास्टर था वो अटैक करने लगा था। उसके अटैक भी बहुत स्ट्रांग तो थे लेकिन यूनफेंग उन्हें भी रोकते जा रहा था। अब इस सब के बाद में हम देखते हैं कि यहाँ पर जो पहले मास्टर जो कि इस किलिंग फॉर्मेशन को बना रहे थे वो अपनी पूरी एनर्जी लगा देते हैं, जिसके बाद किलिंग फॉर्मेशन एक एनर्जी को रिलीज करता है। वो एनर्जी इतनी ज़्यादा वो एनर्जी इतनी ज़्यादा तेज थी कि यहाँ पे जो बाकी लोग जो खड़े थे उनकी बॉडी इस चीज़ से अफेक्ट हो रहा था। लेकिन अब उन्होंने बचने के लिए शील्ड तैयार कर ली थी। सभी लोग अपना अपना बैरियर बना लेते हैं। यहाँ पर हम मिस्टर मॉन्ग को भी देखते हैं, वो एक बेल की साइज का बैरियर क्रिएट कर कर अब उस अटैक को रोकते हैं। सभी शौक होते हैं कि सच में ये किलिंग फॉर्मेशन बहुत स्ट्रांग है।
अब हम देखते हैं कि वो जो तीसरा वाला मास्टर था वो यहाँ पर अपने दो स्पिरिट बीस्ट का सेम टाइम पर यूज़ करता है, लेकिन यून फेंग ने अपनी धर्मा बॉडी की एनर्जी की मदद से उसे रोक लिया था और उन दोनों बीस्ट को अपनी पावर से कंट्रोल भी कर रहा था। तो असल में वो दोनों बीस्ट पावर की एक बहुत ही रेयर तलवार रही है जो असल में बीस्ट पावर से काम करती हैं, लेकिन यूनफेंग उन्हें रोककर अपने कंट्रोल में लाता है और उस किलिंग फॉर्मेशन बनाने वाले मास्टर की तरफ फेंक देता है। तो अब वो मास्टर इस अटैक को रोकने की कोशिश कर रहा था, लेकिन अब इस चीज़ में एक ब्लास्ट होता है और धुआं हटने के बाद हमें पता चलता है कि वो मास्टर हार चुका है। हर कोई वहाँ पर ये चीज़ देखकर बहुत ज़्यादा शौक लग रहा था। इसके बाद अब यूनफेंग हवा में आता है और कहता है कि तुम लोगों ने अपनी पावर का गलत फायदा उठाया है, इस वजह से तुम्हारी पावर को सील कर रहा हूँ, इसके बाद तुम कभी भी कल्टीवेशन नहीं कर पाओगे। तो असल में वो उनकी कल्टीवेशन मिटा रहा था, मतलब अगर वो कल्टीवेशन करना भी चाहे तो उन्हें बिल्कुल शुरू से स्टार्ट करना होगा। इसके बाद यूनफेंग जैसे ही अपने वेपन को फेंकता है तो वो तीनों पहले तो उन्हें रोकने की कोशिश करते हैं, लेकिन एंड में वो नहीं रोक पाते और उन्हें वो वेपन लग जाते हैं, जिस वजह से उनकी कल्टीवेशन डिस्ट्रॉय हो चुकी थी। इसके बाद अब यूनफेंग यहाँ पर नीचे किंग के पास आ चुका था। वो कहता है कि इन लोगों ने गलत काम किया है जिसकी सजा इन्हें मिली ज़रूरी थी। यहाँ पर किंग कह रहे थे कि तुम सच में बहुत स्ट्रांग हो और दिल के भी साफ हो। वैसे यूनफेंग पूछता है कि आखिर प्रिंस कहाँ पर है, लेकिन उन लोगों को तो कुछ नहीं पता था, क्योंकि वो बताते हैं कि जब इन लोगों ने सभी को किडनैप किया तो तब से ही उन्हें अलग-अलग ही रखा गया है। अब इसके बाद यूनफेंग सीधा उस मास्टर के पास जाकर सभी से पूछता है कि और अब हम देखते हैं वो मास्टर हंस रहा था और कह रहा था कि तुम्हें क्या लगता है कि ये बात मैं तुम्हें बता दूंगा, वैसे ये बात तो मैं तुम्हें किसी भी कीमत पर नहीं बताने वाला, भले ही तुम मुझे मार क्यों ना दो। अब यूनफेंग कहता है कि मैं Soul सर्चिंग टेक्निक से वैसे भी पता लगा सकता हूँ, तो अगर तुम मरना नहीं चाहते तो खुद ही मुझे बता दो। लेकिन अब वो कहने लगता है कि हमारे वो ताई वाई क्लेन में तुम किसी भी तरह का सोल्जर Soul सर्चिंग फॉर्मेशन नहीं एक्टिवेट तुम कर सकते, और वैसे भी अगर वो मारी गई तो इस चीज़ के जिम्मेदार तुम होगे, तुम ही यहाँ पर आकर हमसे लड़ रहे थे, जबकि गलती तुम्हारी है। वैसे हम देखते हैं कि वहाँ पर और भी कई सारे डेसिपल्स खड़े हुए थे जो कि इस वक्त इसी मास्टर को सपोर्ट कर रहे थे, क्योंकि वो ताई वाई क्लेन के ही डेसिपल्स हैं। सभी यहाँ पर कह रहे थे कि अगर यूनफेंग कुछ भी करता है तो सभी डेसिपल्स उस पर हमला करेंगे, जो कि सच में बहुत सारे हैं। यहाँ किंग को भी समझ में नहीं आ रहा था, लेकिन यूनफेंग कहता है कि उसे अपनी इमेज की कोई फिक्र नहीं है, वो सभी को आराम से हरा सकता है। अब उसने एक निडल निकाल ली थी और वो तैयार था अपना अटैक करने के लिए, लेकिन इतने में ही हम देखते हैं कि वहाँ आसमान में एक नाव आ जाती है जिसमें एक यंग मास्टर था और साथ ही कुछ और भी लोग वहाँ पे थे। वो वहाँ से अपनी एनर्जी को रिलीज करते हुए गायब होकर नीचे आते हैं। यहाँ पर ये जो फॉर्मेशन बनाने वाला जो मास्टर था वो उसे देखकर थोड़ा सा शॉक था, मगर जहाँ तक वो दोनों एक ही टीम में है, लेकिन अब ये Part यहीं पे ख़त्म हो जाता है। तो अब अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर दीजिएगा।